हम सभी बच्पन से ही सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ते और सुनते आ रहे हैं, लेकिन आज तक इसके कुछ मिस्ट्रीज को हम ठीक से समझ नहीं पाएं सोलर सिस्टम एक ऐसा भूल भुलाया है जिसमें आप जितना अंदर जाएंगे उतना ही नए रहस्य सामने आते जाएंगे तो चलिए आज एक और नए रहस्य के बारे में जानने की कोशिश करते हैं नमस्कार मैं हो प्रिया और एडिवरा इंसाइट्स में आप सभी का स्वाखत करती हूँ आज के सेशन में हम चर्चा करने बाले हैं कि नेप्ट्यून और यूरेनस आखिर अलग-अलग कलर्स के क्यों दिखते हैं हमारे सोलर सिस्टम के सभी प्लानेट्स बहुत अलग-अलग हैं लेकिन कई सारे प्लानेट्स में सिमिलारिटीज भी देखने को मिलती हैं जैसे की अर्थ और मार्स में कई सारे सिमिलारिटीज हैं तो वही Earth and Venus में कई सारे differences के साथ-साथ कुछ similarities भी हैं। ऐसी ही कुछ similarities और कुछ differences Uranus और Neptune में भी हैं। दोनों ही planets का size, mass और atmospheric composition बहुत हद तक similar हैं, लेकिन इनका जो color है वो अलग है। Visible wavelength पर Uranus pale shade of cyan है, जबकि Neptune deep azure color का है। क्या आपने कभी सोचा है कि Uranus और Neptune अलग-अलग colors के आखे क्यों हैं? इसे जानने की कोशिश करते हैं। Scientist के लिए अब तक ये समझना असान नहीं था कि दोनों ही planets का जो color है वो आखे different क्यों हैं। क्योंकि पहले similar data नहीं था जिसको analyze किया जा सके, दोनों planets को compare किया जा सके। लेकिन अब ये possible हैं। Neptune और Uranus के atmosphere में present तीन aerosol layers के बारे में बताता है। जिनके वज़र से इनके colors में फर्क देखने को मिलता है। Key layer जोकी main layer है, इनके color को effect करता है। वो है middle layer, जोकी haze यानि के धुन्द का layer है। haze layer Neptune के comparison में Uranus पे जादा थेख है, जिसकी वज़र से इनका light color appear होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। इस तरह के interesting updates के लिए बने रहे हमारे साथ। Thank you so much!